आपको आंसर शीट के ऊपर किसी भी तरह का कोई भी इररिलेवेंट या इररिलेटेड रिमार्क नहीं लिखना है और ना ही किसी तरह की कोई स्पेशल अपील करनी है मार्क्स के लिए, क्योंकि यहां पर बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं कि वो ये लिख देते हैं कि सर मैं बीमार हो गया था, या मेरे पेरेंट्स बीमार हो गए थे, या मेरी सिस्टर की मैरिज या ब्रदर की मैरिज थी, या मेरे घर में कोई एक्सपायर हो गया था, या मेरे कई अटेम्प्ट्स लग चुके हैं, तो प्लीज आप मुझे एक्स्ट्रा मार्क्स दीजिए। तो आपको इस तरह का कोई भी नोट नहीं लिखना है। ये एक प्रोफेशनल एग्जामिनेशन है, आप इस बात को बड़े ही ध्यान से समझ लीजिएगा। अगर आपने इनमें से कोई भी काम किया तो आपका जो वो एग्जाम है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। बच्चों, इस वीडियो के थ्रू मैं आपके साथ ये CA Intermediate November 2023 examination के admit card के अंदर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट डूज और डोंट्स की इंस्ट्रक्शंस दी गई है वो गाइड करूंगा। और ये जो इंस्ट्रक्शंस है ये मैंडेटोरी है। अगर कोई भी कैंडिडेट इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो नहीं करता है तो उसका जो रिजल्ट है वो विथहेल्ड कर दिया जाएगा, आपका वो पर्टिकुलर एग्जामिनेशन उस दिन कैंसिल कर दिया जाएगा। तो आप इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से एंड तक देखिएगा। तो CA Intermediate के नवंबर 2023 admit card के अंदर सबसे पहले यहां पर फर्स्ट पेज के अंदर जो कैंडिडेट की डिटेल है वो प्रोवाइड की जाती है और इसके साथ साथ जो आपके सेंटर की डिटेल है और जो बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं वो यहां पर दी जाती है। सेकंड पेज के अंदर जो एग्जाम की डेट शीट है और जो सिग्नेचर का कॉलम है वो प्रोवाइड किया गया है और जो डिस्क्रिपेंसी ऑफ डेटा से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट नोट है वो भी आपको यहां पर दिया गया है। तो इन दो पेजेस की वीडियो मैं ऑलरेडी चैनल पर प्रोवाइड कर चुका हूं, तो आप प्लीज उसको भी चैनल से जरूर गो थ्रू कीजिएगा। अब इसके थर्ड पेज पर जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है जिसके अंदर की डूज और डोंट्स प्रोवाइड किए गए हैं वो आपको यहां पर दिए गए हैं। तो आइए जल्दी से इन्हें गो थ्रू करते हैं। सबसे पहले मेंशन किया गया है कि जो एग्जाम की टाइमिंग है वो दिन में 2 पीएम टू 5 पीएम रहेगी ऑन ऑल डेज। जो डिस्क्रिप्टिव पेपर है उसके अंदर जो आपको क्वेश्चन पेपर है वो 1:45 पीएम पर प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि जो 15 मिनट्स का प्रायर रीडिंग टाइम है वो दिया जाएगा। एमसीक्यू के केस में जो क्वेश्चन पेपर है वो 2 पीएम पर ही आपको प्रोवाइड किया जाएगा। सबसे पहले जो डूज की लिस्ट है उसको गो थ्रू करते हैं। कैंडिडेट को अपने एग्जामिनेशन सेंटर में 1:30 पीएम पर हर हाल में पहुंचना है और कोशिश कीजिए कि आप 1:15 पीएम तक पहुंच जाए। जिस सीट पर आपका रोल नंबर मार्क हो सिर्फ उसी पर ही आपको बैठना है। कैंडिडेट को अपना pen, HP pencil, eraser, stapler, ink, blotting paper, scale, battery operated noiseless cordless portable calculator जिसके अंदर की 6 फंक्शन और 12 डिजिट्स और जो कि 2 मेमोरीज तक सपोर्ट करता हो, ऐसा कैलकुलेटर एग्जामिनेशन हॉल के अंदर लेके जाना है। कैंडिडेट को सिर्फ black ink ball point pen से ही अपने आंसर्स को लिखना है। क्वेश्चन पेपर पर और मेन आंसर बुक के अंदर जहां पर रोल नंबर लिखने के लिए स्पेसिफिक प्लेस दिया गया है, सिर्फ वही आपको अपना रोल नंबर लिखना है। जैसे ही क्वेश्चन पेपर आपके पास आए, इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो क्वेश्चन पेपर का कोड है जो कि ब्लैक बोर्ड पर या नोटिस बोर्ड पर लिखा गया है, एग्जामिनेशन हॉल के अंदर वही सेम क्वेश्चन पेपर आपके पास होना चाहिए। आप यह जरूर इंश्योर कर लें कि पेपर कंप्लीट है। जितने पेजेस उसके ऊपर मेंशन किए गए हैं उतने पेजेस उसके अंदर अवेलेबल है।
कैंडिडेट को जो मीडियम उसने चूज किया है, जो कि admit card पर मेंशन है, इंग्लिश और हिंदी, उसी के अंदर अपने आंसर्स को लिखना है। तो मान लीजिए कि अगर आपने इंग्लिश मीडियम चूज किया है और admit card के ऊपर भी इंग्लिश मीडियम शो हो रहा है तो उसी में अपने आंसर्स को लिखना है। इन केस अगर आपका मीडियम जो आपने चूज किया था वो admit card पर गलत प्रिंट है तो उसके लिए मैं वीडियो बना चुका हूं कि किस तरह से आपको उसे चेंज कराने हैं और admit card के सेकंड पेज पर भी उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। नाइन्थ में बोल्ड लेटर्स में लिखा गया है कि कंपोजिट पेपर्स के अंदर जो एमसीक्यू क्वेश्चंस के आंसर्स है उसको आपको डिस्क्रिप्टिव आंसर बुक के ऊपर जो कवर पेज पर आपको ओएमआर पोर्शन दिया गया है उसी के ऊपर आपको मार्क करना है। अगर कोई भी कैंडिडेट एमसीक्यूज के आंसर्स को ओएमआर पोर्शन के ऊपर मार्क नहीं करता है या डिस्क्रिप्टिव आंसर बुक के अंदर कहीं लिखता है तो ऐसे केस में जो आपकी एमसीक्यू बुकलेट है उसको नोटिस नहीं किया जाएगा, उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया जाएगा और ना ही उसे इवैल्यूएट किया जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो आईसीएआई ने बोल्ड लेटर्स में यहां पर लिखा है कि कंपोजिट पेपर्स के अंदर जो आपको एमसीक्यू के आंसर हैं वह डिस्क्रिप्टिव आंसर बुक के ऊपर जो कवर पेज के ऊपर आपको ओएमआर आंसर शीट दी गई है उसी के ऊपर मार्क करने हैं। टेंथ पॉइंट में गाइड किया गया है कि आंसर बुक के ऊपर फ्रंट कवर पेज के ऊपर जितने भी आपने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं उसके आगे आप राइट का साइन जरूर लगाएं। और इलेवेंथ पॉइंट में दोबारा बोल्ड लेटर्स में लिखा गया है कि कंपोजिट पेपर के अंदर जो एमसीक्यू बुकलेट है और जो डिस्क्रिप्टिव आंसर बुक है, ये दोनों आपको विदाउट एनी फेल इनविजिलेटर को सबमिट करने हैं और उनका एक्नॉलेजमेंट भी लेना है, यानी कि इसको सबमिट किए बिना आप एग्जामिनेशन हॉल को लीव नहीं कर सकते हैं। तो यहां पर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लिखे गए हैं और इन केस अगर कोई भी कैंडिडेट इनको वॉइड करता है तो उसका वो Exam Cancel कर दिया जाएगा और रिजल्ट को विथहेल्ड कर दिया जाएगा। जितनी भी आपकी आंसर बुक्स हैं इंक्लूडिंग एडिशनल आंसर बुक्स, उनको सभी को आपको टैग से टाई अप करना है और साथ में स्टेपल भी करना है। हर एक कैंडिडेट को अटेंडेंस रजिस्टर के अंदर सिग्नेचर जरूर करने हैं। फोर्टीन्थ पॉइंट में गाइड किया गया है कि पेपर नंबर 2, 4, 6, 7 जिसके अंदर की क्वेश्चन पेपर्स के दो पार्ट आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, तो जो पार्ट 1 है उसके अंदर जो एमसीक्यू है वो 30 मार्क्स के है और जो पार्ट 2 है डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस का पार्ट है वो 70 मार्क्स का है। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपको जो दोनों ही पार्ट के क्वेश्चन पेपर है वो रिसीव हुए हैं और अगर आपको दोनों पार्ट के क्वेश्चन पेपर रिसीव नहीं होते हैं तो इसके लिए प्लीज आप जल्दी से इनविजिलेटर को जरूर बताएं, यानी कि इनविजिलेटर के नोटिस में उसको जरूर लेके आएं। बाकी जितने भी आपके पेपर्स हैं, पेपर नंबर 1, 3, 5 एंड 8, वो डिस्क्रिप्टिव पेपर्स रहेंगे और उनकी जो वेटेज है वो 100 मार्क्स की रहेगी। कैंडिडेट को जो एमसीक्यू बुकलेट का नंबर है उसको भी अटेंडेंस रजिस्टर के ऊपर लिखना है। तो जब आप अटेंडेंस रजिस्टर को साइन करें तो पेपर नंबर 2, फोर, सिक्स एंड सेवन के अंदर आपको एमसीक्यू बुकलेट का जो नंबर है वो वहां जरूर मेंशन करना है। तो बच्चों, ये तो हुआ डूज का पार्ट। आइए अब जो डोंट्स का पार्ट है उसको गो थ्रू करते हैं। डोंट्स की सारी इंस्ट्रक्शंस को गो थ्रू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे CA intermediate grooming education YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे आज ही सब्सक्राइब करें और आप इस बेल आइकॉन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स टाइमली मैनर में मिल सकें। बच्चों, मैं आपको बताना चाहूंगा कि हम आपको चैनल के ऊपर बहुत ही इंपॉर्टेंट एकेडमिक वीडियोस हैं, चाहे वो कॉन्सेप्ट से रिलेटेड हो या एमसीक्यू से रिलेटेड हो या फिर वो रिवीजन से रिलेटेड हो या फिर वो आईसीएआई की इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन से रिलेटेड हो, ये सारी ही हम आपको चैनल पर टाइमली मैनर पर प्रोवाइड करते हैं। तो प्लीज आप हमारे CA intermediate grooming education channel को आज ही सब्सक्राइब करें। तो डोंट्स के पार्ट में सबसे पहला पॉइंट गाइड किया गया है, ब्लैक के अलावा कोई भी इंक यूज नहीं करनी है, ना ही आपको स्केच पेन का यूज करना है, ना ही अंडरलाइन करने के लिए या हाईलाइट करने के लिए किसी हाईलाइटर का यूज करना है, ना आपको कोई नोट लिखना है, ना ही क्वेश्चन पेपर के ऊपर कोई रफ वर्क करना है। कैंडिडेट को ना तो कोई पेपर, ना कोई बुक या किसी तरह के कोई नोट या किसी भी तरह का कोई रिटन मटेरियल एग्जामिनेशन हॉल के अंदर लेके जाना है। फ्रंट पेज के ऊपर आंसर्स बुक के अंदर जहां आपको रोल नंबर लिखना है, उसके अलावा कैंडिडेट कहीं भी अपना रोल नंबर या जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो नहीं लिख सकता है, चाहे वो आंसर्स बुक हो या फिर एडिशनल आंसर बुक हो, ग्राफ हो या ब्लॉटिंग पेपर हो। तो आपको अपने रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर को जो स्पेसिफाइड प्लेस है उसके अलावा कहीं भी मेंशन नहीं करना है। कैंडिडेट को किसी भी तरह कोई रिलीजियस साइन, कोई प्रेयर या गॉड का नेम या गुरु का नेम या ओम स्वास्तिका 786 इस तरह का कोई भी नाम आंसर्स बुक के ऊपर नहीं लिखना है और ना ही आपको ये चीजें एडिशनल आंसर बुक या ग्राफ के ऊपर या ब्लॉटिंग पेपर के ऊपर लिखनी है। आपको आंसर शीट के ऊपर किसी भी तरह का कोई भी इरेलीवेंट या इरिलेटेड रिमार्क नहीं लिखना है और ना ही किसी तरह की कोई स्पेशल अपील करनी है मार्क्स के लिए, क्योंकि यहां पर बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं कि वो यह लिख देते हैं कि सर मैं बीमार हो गया था, या मेरे पेरेंट्स बीमार हो गए थे, या मेरी सिस्टर की मैरिज थी, या ब्रदर की मैरिज थी, या मेरे घर में कोई एक्सपायर हो गया था, या मेरे कई अटेम्प्ट लग चुके हैं, तो प्लीज आप मुझे एक्स्ट्रा मार्क्स दीजिए। तो आपको इस तरह का कोई भी नोट नहीं लिखना है। ये एक प्रोफेशनल एग्जामिनेशन है। आप इस बात को बड़े ध्यान से समझ लीजिएगा। अगर आपने इनमें से कोई भी काम किया तो आपका जो वो एग्जाम है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। कैंडिडेट को किसी भी तरह का कोई printing model, scientific calculator, mobile phone या कोई भी और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट या डिवाइस Exam Hall के अंदर नहीं लेके जाना है। सिर्फ जो कैलकुलेटर आपको आईसीएआई ने गाइड किया है सिर्फ वही आप Exam Hall में ले जा सकते हैं। एट्थ पॉइंट को बड़े ध्यान से नोट डाउन कर लीजिएगा।
आप किसी भी कैंडिडेट से कोई pen, pencil, eraser, question paper, scale, calculator इत्यादि कोई भी चीज एक्सचेंज नहीं कर सकते हैं। तो आप याद रखेगा कि आपको सफिशिएंट क्वांटिटी के अंदर पेन, पेंसिल, इरेजर ये चीजें लेकर आनी हैं और अपने कैलकुलेटर को बीडीडी ध्यान से चेक कर लीजिएगा, क्योंकि आईसीएआई के एग्जामिनेशन हॉल में कोई भी चीज बोरो करना अनफेयर मीन्स में काउंट होती है। आप किसी भी कैंडिडेट से बातचीत या कम्युनिकेट नहीं कर सकते हैं। आंसर बुक के या एडिशनल आंसर बुक के किसी भी पेज को आपको फाड़ना नहीं है और ना ही इसे आप घर लेकर जा सकते हैं। बिना परमिशन के कैंडिडेट अपनी सीट से नहीं उठ सकता है, इस बात का ध्यान रखेगा। Smoking, chewing tobacco, betel nut gum, ये सब बैंड हैं, यानी कि आप एग्जामिनेशन हॉल के अंदर टोबैको का सेवन नहीं कर सकते हैं और ना ही आप च्यूइंग गम या किसी तरह के और नट को खा सकते हैं। जो एमसीक्यू क्वेश्चंस आंसर हैं उनको आपको ओएमआर आंसर शीट के अलावा और कहीं भी नहीं लिखना है और ना ही आप इनको डिस्क्रिप्टिव आंसर बुक के अंदर लिख सकते हैं। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। पेपर नंबर फोर और पेपर नंबर सेवन के अंदर जो आपको सेक्शन ए दिया गया है उसी के अंदर आपको अपने आंसर लिखने हैं। तो यहां पर क्लियरली बोल्ड लेटर्स में लिखा गया है कि सेक्शन ए के आंसर को आप सेक्शन बी के आंसर बुक में नहीं लिख सकते हैं और ना ही आप सेक्शन बी के आंसर को सेक्शन ए के आंसर बुकलेट में लिख सकते हैं, क्योंकि पेपर नंबर फोर और पेपर नंबर सेवन में इनके अंदर दो अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं। Paper number two, four, six and seven के अंदर कैंडिडेट को जो एमसीक्यू क्वेश्चन पेपर बुकलेट है उसको एग्जामिनेशन हॉल के अंदर ही सबमिट करना है, यानी कि आप उसे एग्जामिनेशन हॉल के बाहर नहीं ले जा सकते हैं, अपने घर नहीं ले जा सकते हैं। तो बच्चों ये कंप्लीट इंस्ट्रक्शंस हैं और मुझे लगता है कि आपको ये सारी क्लियर हो गई होंगी और आप प्लीज इन्हें फॉलो जरूर कीजिएगा, अदरवाइज तो आपका जो रिजल्ट है उसको विथहेल्ड कर दिया जाएगा। बच्चों ऑलवेज बिलीव इन योरसेल्फ, अपने ऊपर हमेशा विश्वास रखें। बच्चों इस समय आपको सिर्फ रिवीजन के ऊपर ही ज्यादा फोकस करना है और टीम ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी की तरफ से आप सभी को एग्जामिनेशंस के लिए best of luck. Thank you for watching this video. इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय श्री श्याम।